नमस्कार, मैं रितेश कुमार आप सभी anganwadi बहनों का आपके अपने favourite चैनल Dk technical Gya में आप सभी का स्वागत है। तो जैसे कि आप सभी को मालूम होगा कि जब से poshan tracker एप आया हुआ है, यानी जब से poshan tracker एप लॉन्च किया गया है, तब से लेकर 9.0 का जो ये अपडेट आया हुआ है, आज तक आ, कुछ ना कुछ poshan tracker एप में नया जोड़ा जा रहा है। आप सभी anganwadi बहनों को आ, सुविधा प्राप्त हो सके। तो आज आपको poshan tracker एप की नई अपडेट के बारे में जानकारी देने वाला हूँ, जिसमें कुछ नई श्रेणियों को जोड़ा गया है, जिसे आपको जान लेना काफ़ी ज़रूरी है। ये आपके ग्रोथ मॉनिटरिंग करते समय बहुत ही काम आने वाली है। तो चलिए आज की इस वीडियो में आपको poshan tracker 9.0 की अपडेट के बारे में बताऊंगा। उससे पहले आप सभी anganbari बहनों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है जो हमेशा से रहती है कि आपने हमारे इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, और जो भी नए व्यूअर हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको poshan tracker एप की जो भी नई अपडेट है उसके बारे में जानकारी मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो जैसे कि आप हमारे स्क्रीन पर देख रहे हैं, आ, ये जो अपडेट है एट नाइन पॉइंट ज़ीरो की, ये हमने आपको समझाने के लिए लिखा है कि ये जो 9.0 का अपडेट है इसमें आप किस प्रकार से इस अपडेट को समझ सकते हैं। जैसे कि हमने आपको 8.4 की अपडेट में बताया था, कुछ कुछ ऐसे नाम हैं जिसको इंग्लिश में अपडेट किया गया था और उसको फिर से हिंदी में अपडेट किया गया है। इसकी जानकारी आपको 8.4 में हमने बताया था। जैसे कि आप अपने होम पेज में भी देख सकते हैं कि इस प्रकार से कुछ कुछ चीज़ें हैं जिसको हिंदी में अपडेट कर दिया गया है। और जैसे कि आज मैं आप सभी को स्टंटेड और अंडरवेट के बारे में बताऊंगा कि दो श्रेणियां जोड़ी गई हैं poshan tracker एप में। जैसे कि ये जो आप स्टंटेड देख रहे हैं, इस स्टंटेड वाले में भी दो उप श्रेणियों को जोड़ा गया है। जैसे कि जो नाटेपन में बच्चे होते हैं उनको कैसे पहचानेंगे, और जैसे कि इसमें दो श्रेणियों को किस प्रकार से जोड़ा गया है। पहला है गंभीर रूप से अविकसित, दूसरा है मध्यम रूप से अविकसित। ये स्टंटेड का मैं बता रहा हूँ। और उसके बाद जो अंडरवेट है इसमें भी दो उप श्रेणियों को जोड़ा गया है। जैसे कि पहला है गंभीर कम वजन और दूसरा है अल्प कम वजन, यानी कि इस प्रकार से दो श्रेणियों को आपको देखने को मिलेगा। तो इसी के बारे में आपको जानकारी मिलने वाली है, कहाँ पे ये अपडेट आया हुआ है। तो वीडियो आप सभी को पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इस वीडियो में बने रहिए, और भी नई नई चीज़ों के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। और आप लोग poshan tracker एप को अपडेट नहीं किए हैं तो आप प्ले स्टोर में जाके poshan tracker एप को अपडेट कर सकते हैं। वहाँ पर आपको 9.0 का अपडेट उपलब्ध है, वहाँ से जाके आप लोग अपडेट अपडेट कर लीजिएगा।
जैसे कि आप होम पेज पे देखते होंगे कि यहाँ पे जो लैंग्वेज सेलेक्ट करने का जो ऑप्शन दिखा रहा था उसको भी यहाँ से चेंज कर दिया गया है। उसको चेंज करके यहाँ पे जो थ्री डॉट का ऑप्शन है, इस थ्री डॉट वाले पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमको लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन ऐड कर दिया गया है। यानी कि यहाँ से हटाकर इस अपडेट को यहाँ पे ला दिया गया है, जिसमें कि हम अपने जिस लैंग्वेज में इस poshan tracker ऐप में देखना चाहेंगे वो यहाँ से हम सेलेक्ट करके उस लैंग्वेज को देख सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे फ़िलहाल हिंदी में किया है। आप यहाँ पे टोटल 26 लैंग्वेज है, उन 26 लैंग्वेजों में से आपको जिस लैंग्वेज में सुविधा प्राप्त हो आप यहाँ से सिलेक्ट करके आप poshan tracker में देख सकते हैं। और जैसे कि ये जो बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन आप लोग देख रहे हैं, इसमें भी कुछ नई नई चीज़ों को जोड़ा गया है। जैसे कि बेनिफिशरी वाले पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग जो बच्चों की कैटेगरी देख रहे हैं, इसमें आपको कुछ नई चीज़ों को देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे हम छः महीने से लेकर तीन साल वाले बच्चों की कैटेगरी ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे जो एरो का निशान दिया गया है इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि वेस्टेड, स्टंटेड, अंडरवेट, यानी कि जो नाटेपन में बच्चे आएंगे उसको यहाँ पे दिया गया है, और अंडरवेट में जो कम वजन वाले बच्चे होंगे उसको यहाँ पे रखा गया है, और जो कमज़ोर वाले बच्चे हैं उसको वेस्टेड में दिखाएगा। जैसे कि अब जब आप लोग ग्रोथ मॉनिटरिंग करेंगे, जिस भी बच्चों का जो हाइट वेट है वो डालेंगे तो यहाँ पे जो अब प्रचलित दिखा रहा है, यानी ये डेटा अब पुराना हो गया है। और अब जैसे ही आप लोग ग्रोथ मॉनिटरिंग करके बच्चों का हाइट वेट डालेंगे तो अब जिस कैटेगरी में बच्चा आएगा वो यहाँ पे कुछ कलर के माध्यम से शो करेगा या फिर और भी कुछ इसमें दिखाएगा, वो वज़न डालने के बाद ही आप लोग को देखने को मिलेगा। और उसके बाद सभी बच्चों में ऐसा देखने को मिलेगा। जैसे कि आप लोग एरो पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं सभी बच्चों में ऐसा दिखा रहा है। अब हम आपको अगले वीडियो में दिखाएंगे कि जब बच्चों का ग्रोथ मॉनिटरिंग करते हैं उसके बाद इसमें किस प्रकार से ये बच्चों का जो स्टेटस है वो दिखाएगा। और चलिए अब मैं आपको आगे दिखाता हूँ कि जो स्टंटेड और अंडरवेट वाला जो कैटेगरी जोड़ा गया है, जैसे कि यहाँ पे थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो चलिए यहाँ पे संसाधन वाला जो ऑप्शन है इसको इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो poshan tracker ऐप में ये जो बच्चों का ग्रोथ मॉनिटरिंग चार्ट दिया गया है, इसमें अब आप लोगों को समझना है स्टंटेड वाला जो चार्ट है उसको डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे तो वो चार्ट आपका डाउनलोड हो जाएगा। हमने यहाँ पे डाउनलोड करके रखा है, तो चलिए हम आपको उसकी थोड़ी सी जानकारी दे देते हैं।
तो देखिए, हमने यहाँ पे स्टंटेड असेसमेंट चार्ट को डाउनलोड कर लिया है और यहीं पे आप लोग देख पाएंगे कि यहाँ पे इसको दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, जैसे कि सेवियरली स्टंटेड और मॉडरेटली स्टंटेड, ये लड़कियों के लिए है और फिर इधर लड़कों के लिए भी दिया गया है। इसको दो श्रेणियों में विभाजित किया गया है। जो स्टंटेड वाले बच्चे हैं उसको हम लोग कैसे पहचान करेंगे, इसकी जानकारी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। और मैं आपको यहाँ पे सिर्फ दिखा रहा हूँ, तो टोटली जानकारी आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगी कि किस प्रकार से जो बच्चे हैं उसकी हम पहचान करेंगे। और उसी प्रकार जो अंडरवेट वाले बच्चे हैं, जैसे कि उनको भी यहाँ पे दो श्रेणियों में विभाजित किया गया है, सेवियरली अंडरवेट और मॉडरेटली अंडरवेट। लड़के और लड़कियों का अलग-अलग दिया गया है, यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आप सभी anganbari बहनों को ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और जो लोग भी हमारे इस चैनल से नहीं जुड़े हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी नई नई वीडियो है वो आपको सबसे पहले उसकी जानकारी मिलती रहे। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नई टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।